नमस्कार, वेलकम बैक। मैं सुनील द्विवेदी, आपका english master। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके इस फेवरेट चैनल english master पर। और आज का टॉपिक है कंजंक्शन पार्ट थर्ड। आज हम लोग कुछ और इम्पॉर्टेंट एरर्स डिस्कस करने जा रहे हैं और ये एरर्स जो हैं बेस्ड ऑन कंजंक्शन, कंजंक्शन पर आधारित हैं। और जैसा कि आपको सजेशन देते हैं कि अगर आप हमारे न्यू व्यूअर हैं तो इस वीडियो को देखने से पहले आप अपने english master पर करेक्ट यूजेज ऑफ कंजंक्शन का एक वीडियो ज़रूर देख लें, जिसमें सभी कंजंक्शन से संबंधित कंसेप्ट अच्छे से समझाए गए हैं, कि रूल्स बताए गए हैं, एरर कैसे करनी होती है सिखाया गया है, जिससे कि आपको इस वीडियो के बारे में अच्छे से सब कुछ हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाए। फिलहाल कुछ बेसिक बातें सीख लीजिएगा कि कंजंक्शन होता क्या है। तो बच्चों, कंजंक्शन वह होता है, ये बनाया गया है con plus junction. Con plus junction, con का मतलब होता है टुगेदर और जंक्शन मीन्स होता है ज्वाइन। तो इसकी परिभाषा बन जाती है ज्वाइन टुगेदर, वह वर्ड जो आपस में जोड़ता है। अब किसको जोड़ता है? ये दो या दो से अधिक शब्दों को, फ्रेजेस को या क्लाजेस को आपस में जोड़ता है। दोस्तों, कंजंक्शन दो तरह के होते हैं, एक होता है सब ऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन और एक होता है coordinating conjunction. Subordinating conjunction वह होता है जो प्रिंसिपल क्लास और सबऑर्डिनेट क्लास को आपस में जोड़ता है, और कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन वह होता है जो कोऑर्डिनेट क्लास को प्रिंसिपल क्लास से जोड़ता है। ये तो हो गया फंक्शन के अनुसार। और साइज के अनुसार कंजंक्शन को तीन भागों में बांटा गया है, सिंपल कंजंक्शन, कंपाउंड कंजंक्शन और कोरिलेटिव कंजंक्शन। दोस्तों, सिंपल कंजंक्शन होता है जो सिंगल वर्ड का होता है, जैसे एंड और बट। कंपाउंड होता है जो मोर देन वन वर्ड से बनता है, जैसे no less than, as well as. और कोरिलेटिव वह होता है जिसमें बताया जाता है कि इस वर्ड के बाद हमेशा ये वर्ड रिलेट करेगा, जैसे आइदर है तो आर आएगा, नाइदर है तो नार आएगा, नॉट ओनली है तो बट आल्सो आएगा। ये कहलाते हैं आपके कोरिलेटिव। और हमने इनका जिक्र इसलिए किया है कि आपके एग्जाम में जो सबसे ज़्यादा एरर आती हैं वो कोरिलेटिव से संबंधित आती हैं, इसलिए जितने भी कोरिलेटिव वाली कंजंक्शंस आएँ उनको आप अच्छे से तैयार करते रहिएगा। तो आइए अब डिस्कस करते हैं आपका पहला sentence, first sentence. First sentence कह रहा है, और ध्यान रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट एरर्स है, ये प्रीवियस ईयर्स में पूछी गई एरर्स हैं। ये एरर्स आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगी, चाहे आप SSC का एग्जाम दे रहे हो या डिफेंस का या BANK का, हर एग्जाम में ये बहुत हेल्पफुल होती है, चाहे TGT हो या PGT हो, कोई भी एग्जाम हो। तो आपका पहला क्वेश्चन है, this may be नाइदर हियर और देयर. अब दोस्तों आपको पता है कि नाइदर के साथ हमेशा नॉर आता है, तो यहाँ पर और नहीं होगा, नॉर होगा और आंसर हो जाएगा आपका सी। अगला है such was his condition as everybody began to pity him. अब देखिए सच के साथ एज आता है, लेकिन सच के साथ दैट भी आता है। तो रूल ये कहता है कि अगर आगे वर्ब दिया गया हो तो दैट लगाओ और वर्ब ना दिया गया हो तो एज लगाओ। अब देखिए यहाँ पर बिगेन दिया गया, वर्ब दिया गया, तो दोस्तों यहाँ पर एज नहीं आएगा, दैट आएगा। तो ये हो जाएगा such was his condition that everybody began to pity, answer हो जाएगा बी। थर्ड कह रहा है we will have to pay the same for the hotel room whether we leave today and stay till the end of the month. अब आपको ये रूल याद रखना है दोस्तों कि वेदर के साथ हमेशा और आता है, तो यहाँ पर एंड नहीं होगा, और हो जाएगा, और stay till the end of the month, answer हो जाएगा आपका सी। फोर्थ कह रहा है scarcely had I stopped writing the letter then. तो बच्चों एक रूल याद रखिएगा कि अगर सेंटेंस में स्कार्सली आता है या हार्डली आता है, इसका मतलब होता है मुश्किल से, इसके साथ जो कोरिलेटिव आता है वो हमेशा व्हेन आता है। तो यहाँ पर टी ये देन हटा करके व्हेन लगाएंगे, W H E N when my friend arrived, answer C. The downfall of this kind is to attributed nothing else than pride. बच्चों practice makes a man perfect वाली मंत्र को हमेशा याद रखिएगा, इसलिए आपको ज़्यादा ज़्यादा सेंटेंस के एरर कराते रहते हैं। आपको पीछे कई बार बताया गया होगा कि अगर एल्स आता है तो इसके साथ हमेशा बट आता है, तो बस यहाँ पर देन नहीं होगा, बट हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी। और नथिंग एल्स का मतलब होता है कुछ और नहीं बल्कि। Now question number six, six है रिंकी रेड एवरी पेज, यहाँ पर, अ, मिसप्रिंट है, रेड होना चाहिए था, R E A D, ping Rinki read every page with no other purpose but to pass the time. तो यहाँ पर बच्चों याद रखिएगा कि अगर नन होता तो बट लगाते, लेकिन नो अदर है तो यहाँ पर बट नहीं आता, देन आता, T H A N, answer C. Vijay Sinha resigned rather but take part. बच्चों याद रखिएगा रादर के साथ हमेशा देन आता है, तो बट नहीं होगा, देन होगा, T H A N than, और जब देन होगा तो आगे टेकिंग हो जाएगा। फिलहाल रादर है तो देन आता है, आपको याद रखना है। तो आंसर क्या हो जाएगा बी, और सेंटेंस हो जाएगा Vijay Sinha resigned rather than taking part.
Question number 8, Sheela did not buy sari and she did not have enough money. अब देखिए कह रहा है शीला ने साड़ी नहीं खरीदी क्योंकि उसके पास पर्याप्त पैसा नहीं था। यहाँ पर कारण है इसलिए यहाँ पर एंड नहीं आएगा, कारण के लिए बिकॉज लगाते हैं, B E C A U S E, तो ये हो जाएगा Sheela did not have a sari because she did not have enough money, answer B. Although the astronauts were excited, बच्चों एस्ट्रोनॉट्स मीन्स होता है अंतरिक्ष यात्री, एक्साइटेड मीन्स उत्तेजित होना, to be on the moon but they did not out immediately. अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 9 कर रहा है, although the astronauts were excited to be on the moon but they did not take out immediately. अब यहाँ पर देखिए रूल क्या है, अगर सेंटेंस में आल्दो आता है तो इसके साथ हमेशा येट आता है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, जहाँ पर आपका, अ, बट लगा है तो ये हटा करके क्या लगाएंगे, येट लगाएंगे, आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 10, दोस्तों 10 कह रहा है although Praveen Sultan is suffering a lot but she, देखिए यहाँ पर सेंटेंस थोड़ा सा अधूरा है, सेंटेंस आपका although Praveen Sultan is suffering a lot but नहीं होगा, आपको याद रखना है कि आल्दो के साथ हमेशा येट आता है, तो बट हटा देंगे, येट लगाएंगे। Question number 11, unless the nation does not cooperate. अब आपको ये रूल याद रखना है दोस्तों कि अगर अनलेस आता है या अनटिल आता है इसके साथ नॉट नहीं आता, और जब नॉट नहीं आएगा तो डज भी नहीं आएगा, और आपका पता है नेशन सिंगुलर है, दोबारा आपके यस यस लगा देंगे तो यहाँ पर कोऑपरेट्स हो जाएगा, तो सेंटर में जाएगा unless the nation cooperates we can't hope to maintain law and order, answer हो जाएगा B bat. The reason we are late is because, बच्चों याद रखिएगा आपको सिखाया गया है रीजन के साथ बिकॉज नहीं आता है, दैट आता है, तो यहाँ पर दैट लगाएंगे, सेंटेंस हो जाएगा the reason we are late is that. अब देखिए जैसे आपको आगे दैट लगा हुआ है तो अब यहाँ पर बस बिकॉज हटा देंगे, आंसर हो जाएगा बी। तो ये हो जाएगा the reason we are late is that our car broke down. Question number 13 कह रहा है Chandrashekhar will not be successful until he will not give up his bad habits. अब देखिए यहाँ पर अंटिल लगा है और नॉट भी लगा है। अब आपको ये रूल याद रखना है कि अंटिल के साथ नॉट नहीं आता है, तो ये हो जाएगा Chandrashekhar will not be successful until he give up his bad habits, until he will give up his bad habits हो जाएगा answer C.
Be careful, question number four, fourteen, be careful lest you may fall and hurt yourself. बच्चों रूल याद रखिएगा, लेस्ट मीन्स होता है कहीं ऐसा ना हो, और लेस्ट के साथ हमेशा शुड आता है, ये मैं हटा देंगे, शुड लगाएंगे, तो ये हो जाएगा be careful lest you should fall and hurt yourself, answer B हो जाएगा। Fifteen number, hardly she had arrived when the house caught. अब दोस्तों एक रूल याद रखिएगा कि अगर सेंटेंस की शुरुआत किसी एडवर्ब से होती है, जैसे हार्डली है, स्कार्सली है, तो इसके बाद पहले हेल्पिंग वर्ब आती है, तो यहाँ पर हैड पहले आ जाएगा, ये हो जाएगा हार्डली हैड शी, और दूसरा हार्डली के साथ वेन आता है तो वेन लगा हुआ, तो आंसर ए हो जाएगा hardly had she arrived. Question number sixteen, sixteen कह रहा है nobody then Mehta is responsible. कह रहा है नोबडी देन मेहता। देखिए अगर नो अदर होता तो देन लगाते, अगर नो अदर होता तो देन लगाते। यहाँ पर बच्चों नोबडी है तो बट आएगा, नन हो या नोबडी हो तो बट लगाते हैं, तो ये हो जाएगा nobody but Mehta is responsible, answer A. No sooner I received the telegram from Avinash then I started contacting my friends on phone. देखिए एक रूल है, नो सूनर भी आपका एडवर्ब है, और अगर सेंटेंस नो सूनर से शुरू होता है या किसी एडवर्ब से शुरू होता है तो उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आता है। तो यहाँ पर आपका देखिए या तो हम हैड लगा देंगे तो no sooner had I received हो जाएगा, और चाहो तो did I, फिर यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी। तो कुल मिलाकर ये कर लीजिएगा, no sooner had I received the telegram from Avinash, और नो सूनर के बाद देन आता है, तो आंसर हो जाएगा A. The paper got jammed in the drawer and they could not get it out easily. अब देखिए यहाँ पर कह रहा है the paper got jammed, paper jam हो गया इन और ड्रॉर एंड और दे, अब देखिए यहाँ पर एंड नहीं आएगा, इसलिए यहाँ पर कह रहा है कि इसलिए वो इसे आसानी से निकाल नहीं पाए, तो एंड हटा देंगे, यहाँ पर लगाएंगे so, so they could not get it out easily, answer C. Nineteen कह रहा है such was her condition as everybody began to pity. अभी मैंने पढ़ाया था ऊपर कि सच के साथ एज भी आता है दैट भी आता है। बस रूल याद रखिएगा कि अगर आगे वर्ब दिया गया हो तो दैट लगाओ और वर्ब ना दिया गया हो तो एज लगाओ। यहाँ पर देखिए बगैर दिया गया है वर्ब है तो यहाँ पर एज की जगह पे क्या लगाएंगे, दैट, आंसर सी। ट्वेंटी कह रहा है both Anil as well as his friends are equally efficient in the doing this work. बच्चों एक इंपॉर्टेंट रूल याद रखिएगा कि बोथ के साथ हमेशा एंड आता है, बस ये कोरिलेटिव कंजक्शन याद रखिएगा। यहाँ पर एज वेल हटा के क्या लगाएंगे, and, answer A. Question number twenty one, 21 कह रहा है as Sunita is not feeling well today so she can't accompany you. अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बच्चों आपको सीखना है, मैंने पढ़ाया है कि अगर हमारा सेंटेंस एस से शुरू होता है तो आगे कोई कंजंक्शन नहीं आता है, सिर्फ कामा आता है। तो यहाँ पर सिर्फ कामा आएगा, ये हो जाएगा as Sunita is not feeling well today comma she can not accompany you. Accompany होता है के साथ जाना। Twenty second, when I entered the room then I found him sleeping. अब कह रहा है कि when I entered the room, अब एक और रूल याद रखिएगा कि सेंटेंस अगर व्हेन से शुरू होता है तो भी आगे देन नहीं आता है, सिर्फ कामा आता है। ये हो जाएगा when I entered the room comma I found him, answer B. Question number 23, be smart not only in dress and also in action. अब देखिए आपको पता है be smart not only dress and also यहाँ लिखा हुआ है, और आपको पता है कि नॉट ओनली के बाद बट आल्सो आता है, तो यहाँ पर एंड हटा के क्या लगाएंगे, but, but also, answer C. Sameer has written not only this popular song but has also compose the music for the same. अब देखिए यहाँ पर बच्चों एक रूल सीखना है कि नॉट ओनली बट आल्सो हमेशा समान चीज़ों को जोड़ता है। अब देखिए यहाँ पर नॉट ओनली के बाद क्या लिखा हुआ है, दिस पॉपुलर सॉन्ग, और बट हैज आल्सो कंपोज, यानी बट आल्सो का क्या लिखी हुई है यहाँ पर, हैज हेल्पिंग वर्ब लिखी हुई है। तो यानी यहाँ पर होना क्या है कि समीर हैज रिटन, यानी कि यहाँ पर दो वर्ब जोड़ी जा रही हैं, तो नॉट ओनली आपका जो है ये हैज के पहले आएगा, ये सेंटेंस बन जाएगा Sameer not only has written this popular song but has also compose. तो ये रिटन और कंपोज को जोड़ने पर तो आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, और नॉट ओनली आएगा समीर के बाद, तो ये हो जाएगा Sameer not only has written, answer A. 25 कह रहा है any holes and openings should be fenced, कि होल्स और ओपनिंग को बंद करना चाहिए, सो पीपल कैन नॉट, अब देखिए ताकि लोग ना गिर सकें। तो यहाँ पर बच्चों पर्पज है और पर्पज के लिए सिर्फ सो नहीं आता है, सो दैट आता है, तो यहाँ पर हो जाएगा सो दैट, ताकि, answer C. Question number 26 बच्चों कह रहा है a cement mixer agitates the cement until it is not ready to pour. आपको याद रखना है रूल अपना, अंटिल के साथ नॉट नहीं आता है, तो ये हो जाएगा until it is ready to pour, answer D. Not only the जज acquitted him all the charges levelled against him but also commended. अभी मैंने पढ़ाया था आपको, नॉट ओनली के बाद बट आल्सो आता, ये तो बात पक्की है। लेकिन दूसरी एक चीज़ आपको और याद रखनी है दोस्तों कि नॉट ओनली बट आल्सो हमेशा समान चीज़ों को जोड़ता है। तो हमें ये देखना होता है ये यहाँ पर सेंटेंस पे दो नाउन है या दो वर्ब है। तो यहाँ पर दो वर्ब हैं, एक है एक्विटेड और एक है कमेंडेड।
तो बट आल्सो के बाद तो वर्ब ठीक है कमेंडेड, लेकिन नॉट ओनली बाद यहाँ पर जज लिखा है, तो रूल क्या होता है, हमें नॉट ओनली के बाद यहाँ पर वर्ब चाहिए। तो सेंटेंस कैसे बनेगा, नॉट ओनली आ जाएगा जज के बाद, ये हो जाएगा द जजेस not only acquitted him all the charges levelled against him but also commended. और बच्चों एक्विट होता है दोष मुक्त कर देना और कमेंड होता है प्रशंसा करना। तो आंसर क्या हो जाएगा, A. 28, 30 students will be responsible for both writing a script as well as, रट लीजिएगा बोथ के साथ हमेशा एंड आता है, तो ये एज वेल एज हटा देंगे, एंड लगाएँगे, answer D. Ashok and I could get into the house because either of us had a key. अब देखिए यहाँ पर 29 कह रहा है कि Ashok and I could get, Ashok या मैं जा सकता था क्योंकि हम में से प्रत्येक के पास, किसी के भी पास चाबी है, सेंटेंस सही है, नो एरर। 30 कह रहा है no sooner did the bell ring the boys ran out of their classes. दोस्तों आपको रूल याद रखना है कि अगर सेंटेंस में नो सूनर आता है तो उसके बाद देन लगाते हैं, और कहाँ लगाते हैं, एक बात समाप्त होने के बाद ये हो जाएगा no sooner did the bell ring then the boys ran, तो यानी कि आंसर सी हो जाएगा, द बॉयज के पहले देन लगा देंगे, आंसर सी ये हो जाएगा then the boys ran out of their classes. Now question number next, अगला कह रहा है, अ, 31 कह रहा है राजन हैड हार्डली स्लेप्ट। अब देखिए आपको बच्चों एक रूल पता है कि अगर सेंटेंस में हार्डली आता है तो हार्डली के साथ हमेशा व्हेन का प्रयोग करते हैं। तो देखिए लिखा है हार्डली लिखा हुआ है, अब यहाँ पर आपका देन नहीं आएगा, व्हेन हो जाएगा। Rajan had hardly slept when a thief, answer B हो जाएगा। Hardly did he stepped out of his car when. बच्चों एक रूल याद रखिएगा, हार्डली वाला जो सेंटेंस होता है वो हमेशा पास्ट परफेक्ट टेंस का होता है, और पास्ट परफेक्ट टेंस में हैड प्लस थर्ड फॉर्म आती है, इसलिए यहाँ पर डिड नहीं होगा, हैड हो जाएगा। Hardly had he stepped out, answer A, और हार्डली के साथ हमेशा व्हेन आता है। No sooner the clock strike six than all the employee rushed out of the office. याद रखिएगा नो सूनर के बाद हमेशा हेल्पिंग वर्ब आती है, तो यहाँ पर आपका, और पता जनरली आपका क्या है, या तो हेल्पिंग वर्ब आती है तो हैड आता है, डिड आता है। अब देखिए आगे स्ट्राइक वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तीन यहाँ पर डिड आएगा, तो no sooner did the clock, did आ जाएगा, answer A.
34 कह रहा है until you work hard you are not going to pass the examination. बच्चों एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको सीखना है, एक होता है अनटिल जिसका मतलब होता है जब तक कि नहीं, और एक होता है unless, U N L E double S, जिसका मतलब भी होता है जब तक कि नहीं। बस फर्क क्या है कि अनटिल टाइम बताता है और अनलेस कंडीशन बताता है। यहाँ पर देखिए क्या कह रहा है, अनटिल you work hard, जब तक तुम कठिन परिश्रम नहीं करोगे आप पास नहीं होगे। यहाँ पर कंडीशन है दोस्तों, तो अनटिल नहीं होगा, अनलेस हो जाएगा। U N L E double S, unless you work hard, answer A. Thirty five, thirty five कह रहा है the robber said he would not hit me. Robber ने कहा, सॉरी he would hit me, कोई मुझे मारेगा, until I told him where the money was, जब तक मैं नहीं बताता कि पैसा कहाँ है। यहाँ पर भी कंडीशन है, तो यहाँ पर भी अनटिल नहीं होगा, अनलेस हो जाएगा। तो answer C. Sher Singh won't lend you any money, Sher Singh आपको पैसा नहीं देगा। Question number 36, Sher Singh won't lend you any money until you promise in writing to pay him back. यहाँ पर भी देखिए कंडीशन है कि पैसा नहीं देगा जब तक आप वादा नहीं करोगे, तो कंडीशन ले क्या लगाते हैं, अनलेस। तो यहाँ पर भी U N L E double S, unless हो जाएगा, answer C. Question number 37, Mausami had hardly open the door when then. अब आपको देखिए पता चीज़ें अपने आप निकलने लगती हैं कि अगर हार्डली है तो उसके साथ हमेशा व्हेन आता है, W H E N, answer D. 38, the play had scarcely begun. अभी सिखाया था आपको कि अगर हार्डली है या स्कार्सली है इसका मतलब होता है मुश्किल से, इसके बाद हमेशा क्या लगाते हैं, व्हेन आता है। तो रट लीजिएगा ये कोरिलेटिव है, हार्डली स्कार्सली के बाद हमेशा व्हेन आता है। आंसर क्या हो जाएगा, C. 39, Amresh stood first for he worked very hard. अब देखिए अमरेश फर्स्ट आया क्योंकि उसने कठिन परिश्रम किया, यहाँ पर कारण है और कारण के लिए फार नहीं आता, फार पर्पज बताता है, यहाँ पर बिकॉज हो जाएगा, B E C A U S E, because, answer B. 40, scarcely had I arrived, बच्चों आपको रट गया होगा, सेंटेंस में अगर स्कार्सली आता है या हार्डली आता है तो उसके साथ क्या लगाते हैं, when, W H E N, when हो जाएगा। तो हो जाएगा scarcely had I arrived when all the visitors departed, answer B bat. Question number 41, 41 कह रहा है scarcely had I arrived, sorry, uh, 41 कह रहा है no sooner, no sooner had she arrived when, रट लीजिएगा, हार्डली है स्कार्सली है तो व्हेन, और नो सूनर अगर है तो then, T H A N, ये सब चीज़ें आपको रटनी है। तो no sooner had she arrived than हो जाएगा, T H A N, answer B bat.
Unless he does not apologise, unless he does not apologise he should not be executed. बच्चों याद रखिएगा, सेंटेंस में अगर अनलेस आता है, अनटिल आता है तो नॉट का प्रयोग नहीं करते हैं। जब नॉट नहीं होगा तो डज भी नहीं होगा, ये हो जाएगा unless he apologise he he should not be execute. Apology में होता क्षमा मांगना, आंसर हो जाएगा B bat. Let us make haste lest we should not miss the train. बच्चों याद रखिएगा, लेस्ट मतलब मीन्स होता है कहीं ऐसा ना हो, और लेस्ट हमेशा शुड आता है, और लेस्ट मीन्स होता है कहीं ऐसा ना हो, ये निगेटिव वर्ड है, अतः इसके साथ नॉट का प्रयोग नहीं करते हैं। ये हो जाएगा let us make haste lest we should miss the train, answer C. 44, the principal asked him that whether he was willing to give an affidavit. Question कह रहा है the principal asked him that और वेदर दोनों लगा दिया। तो आपको पता है जब भी सेंटेंस में आस्क्ड आता है, या आपने पढ़ा होगा जब किसी इंटरोगेटिव सेंटेंस के इंडायरेक्ट, इंडायरेक्ट बनाते हैं तो जो कंजंक्शन लगता है वो या तो वेदर आता है या इफ आता है, या कोई डब्ल्यू से बढ़ाता है। यहाँ पर वेदर लगा हुआ है तो दैट नहीं आएगा, दैट कभी नहीं आता। Answer B bat. 45, you should do like your grandfather. याद रखिएगा आपको करना है जैसा कि आपके ग्रैंडफादर कहते हैं, तो यहाँ पर लाइक नहीं होगा, एज आएगा, क्योंकि एज कंजक्शन होता है, as your grandfather tells you. Answer B bat. Now 46, बच्चों 46 कह रहा है no sooner had we set out but a thunderstorm broke. आपको रटा होना चाहिए, ये बातें हम इतना करा चुके हैं कि अगर सेंटेंस में नो सूनर आता है तो उसके साथ हमेशा then लगाते हैं। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा सेंटेंस कराने का पर्पज़ यही रहता है कि चीज़ें प्रैक्टिस करते करते आपको रट जाएं। और मेरा मानना है कि perfection comes through practice. Rules पढ़ने से कभी भी ग्रामर में या स्पॉटिंग एरर कह लो या एरर डिटेक्शन के पार्ट में आपको परफेक्शन नहीं आता है। आप कंफर्टेबल नहीं होगे, कंफर्ट, कंफर्टेबल आप होते हैं जब आप ज़्यादा ज़्यादा प्रैक्टिस करते हो। और दोस्तों अभी हम लोग ये, अ, इंडिविजुअल टॉपिक की प्रैक्टिस कर रहे हैं, अभी कंजंक्शन चल रहा है, आगे प्रीपोजिशन पढ़ाएंगे, इसके बाद फिर आपको मिसलेनियस एरर की प्रैक्टिस कराएंगे। तो मेरा उसमें भी मानना रहेगा कि रूल्स से तो सिर्फ एक हमें कॉन्सेप्ट क्लियर होता है, परफेक्शन आपका आएगा प्रैक्टिस करने से। Question number 47, the party will celebrate, कह रहा है the party will celebrate both her finishing the term as well as her getting a new job. अब देखिए कह रहा है the party will celebrate both her finishing the term as well as, अभी रटा हुआ आपको कि अगर सेंटेंस में बोथ आता है दोस्तों तो हमेशा एंड लगाते हैं, तो ये एज वेल एज नहीं होगा, क्या हो जाएगा एंड। ये है प्रैक्टिस करने का फायदा। Answer C.
No one can doubt that Shivshankar is so intelligent as his father. अब देखिए यहाँ पर लिखा है no one can doubt that Shivshankar is so intelligent as, अब देखिए सो एज लिखा हुआ है। अब आपको एक रूल याद रखना है, एक सो एज होता है, एक एज एज होता है पॉजिटिव डिग्री के लिए। अगर ठीक पहले नॉट लगा है तो सो लगाओ, नॉट नहीं है तो एज आएगा, तो यहाँ पर नॉट नहीं है इसलिए सो नहीं होगा, एज हो जाएगा, as intelligent as his father. Answer D dog. 49, although most rocks contain several minerals, but रट लीजिएगा आल्दो के साथ हमेशा येट आता है, वाई ई टी, तो ये हो जाएगा although most rocks contain several minerals yet limestone contains only one. Question number next, और दोस्तों आज इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। No sooner Kisu entered her room, no sooner Kisu entered her room than she felt the presence of somebody else. ये पूरा कंप्लीट सेंटेंस है, आपको यहाँ थोड़ा अधूरा है। तो बस हमें यहाँ पर सीखना क्या है कि जब भी सेंटेंस नो सूनर से शुरू होता है तो इसके बाद हमेशा आपका हेल्पिंग वर्ब आता है और हमेशा वो डिड या हैड आता है। तो यहाँ पर देखिए इंटर्ड आगे लिखा हुआ थर्ड फॉर्म है, तो यानी अब डिड आएगा तो, तो यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म होनी चाहिए, इसलिए यहाँ पर जब थर्ड फॉर्म है तो दोस्तों हैड आएगा, तो ये हो जाएगा no sooner had Kisu enter the room. Answer हो जाएगा आपका ए। तो बच्चों ये थे कुछ important errors based on conjunction. Conjunction से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण हमने एरर की आपको 50 क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराई। अब आपको इसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट, अ, वीडियो बनाएंगे जिसमें कंजंक्शन पार्ट 4 होगा और इसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण 50 क्वेश्चंस हम लोग और डिस्कस करेंगे, क्योंकि जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप सेंटेंस कर लेंगे उतने आपके परफेक्ट और आप उतने कंफर्टेबल हो जाएंगे कंजंक्शन की एरर के बारे में। तो बस आज के लिए इतना बहुत। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और बस आपसे एक ही गुजारिश रहती है कि अगर आपको वीडियो हमारा पसंद आया हो तो आप इसे प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अपने इस पसंदीदा चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार, धन्यवाद।